गुड मॉर्निंग स्टूजेंट्स पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था कारक कि कारक क्या होते हैं, क्या इन के चिन हैं, कितने कारक के परकार होते हैं और कर्तानी कर्म को ऐसे कुछ एक आपको टेबल याद करवाई थी आगे उस टाइम हम पढ़ चुके थे कर्ता कारक अब हम पढ़ेंगे इसके आगे वाला कर्म कारक जिस संग्य यशर्व नाम पर कीरिया का परभाव पढ़े उसे कर्म कारक कहते हैं इसके चिन को है, यह कभी कभी छिपा भी रहता है जिसे राम पानी पीता है इस वाक्य में पीने की कीरिया का परभाव पानी पर पड़ता है यानि राम ने किसको पिया? राम ने पानी को पिया तो यहां को छिपा हुआ मिल रहा है अत्य है पानी कर्म कारक है क्या बताया इसमें देखिए संग्या ये शर्म नाम पर कीरिया का परभाव पड़े यानि संग्या ये शर्म नाम है उस पर क्या पड़ेगा कीरिया का परभाव कि राम ने पानी पिया तो राम ने पानी कुई पिया है तो यहां किस पर परभाव पड़ रहा है पानी पर यहां परभाव पढ़ रहा है पानी पर तो यहां पानी क्या है कर्म कारक की संग्या शर्वनाम का पर कीरिया का परभाव पढ़े अगर राम पर परभाव किसका पढ़ रहा है पानी का यानि राम ने काम किया क्या है पानी को पीने का काम किया है और करम कारक का चिन कौन सा है को जिसे देखो उसने रज़त को मारा उसने रज़त को मारा तो जिस पर काम का परभाव पड़े किस पर पड़ रहा है उसने है कोई और उसने रज़त को मारा है तो यहाँ मारा किरिया का प्रभाव किस पर रज़त पर पढ़ रहा है उसने यानि कोई वैक्ति है उसने किसको मारा रज़त यहाँ पर रज़त क्या है कर्मकारक और इसका कर्मकारक का चिन कौन सा होता है को ऐसे देखिए राम ने पानी पीता है तो राम का प्रभाव किस पर पढ़ रहा है यहां पर पानी के उपर पढ़ रहा है ना कीरिया का प्रभाव किस पर पढ़ रहा है राम ने काम कौन सा किया पानी पीने का काम किया है तो यहां पर किस की उज़े से पढ़ रहा है को चिन की उज़े से पढ़ रहा है आगे हम पढ़ेंगे हैं करनकारक करनकारक में देखिए जिस वस्तो की साहिता से या जिस वस्तो के दवारा कोई काम किया जाता है उसे करनकारक कहते हैं इसमें चिन से तथा के दवारा है जिसे मोहन कलम से लिख रहा है इस वाक्य में लिखने की किरिया करने के लिए कल्म की साहिता ली गई है अतै कल्म करन कारक है कि जिस वस्तु की साहिता से कोई काम करा जाता है वहाँ कौन सा कारक होता है वो करन कारक होता है करन कारक की विविक्ति क्या है से और के द्वारा अगर से और के दवारा हमें मिलता है और जो वस्तू है वो क्या कहलाईगी करन कारक और से और के दवारा से उसकी करन कारक की पहचान की जाती है जैसे मोहन कलम से लिख रहा है तो यहां से लिख रहा है यानि मोहन किस की सहयता से काम कर रहा है मोहन कलम की सहयता से कोई काम कर रहा है तो करता तो यहां मोहन है यह करता कारक तो लेकिन इसमें कारक कुंसा है साथ में कलम से अगर से आता है तो से किसका चिन्न है से किसका परश से क्या हो गया विभक्ति चिन जिससे हमें इसकी पहचान हो गई है जिससे देखिए वह बस से विधाले जाता है तो यहां वह कुन करने वाला करता हो गया और बस से यानि बस की दवारा बस से विधाले जाता है तो यहाँ पर किसके दवारा काम हुआ है बस की दवारा काम हुआ है तो बस यहाँ क्या होता है बस यहाँ करण कारक है ऐसे जिसे हमें पत्र दवारा समाचार मिला तो किसके दवारा मिला पत्र तो पत्र यहाँ क्या होता है करण कारक आगे देखिए संप्रदान कारक जिसके लिए किसी कीरिया को किया जाता है उसे संप्रदान कारक कहते हैं यानि जिसके लिए कोई है उसके लिए हम कोई काम कर रहे हैं तो उसको क्या कहते हैं करन कारक जिस जिन के लिए जैसे वह अपने भाई के लिए अमरूद लाया तो यहां किसके लिए काम हो रहा है भाई के लिए भाई के लिए हो रहा है तो भाई यहां क्या होता है संप्रदान कारक और इस वाके में लाने की किरिया भाई के लिए हुई है तो यहां पर काम किसके लिए हुआ है भाई के लिए और आता है भाई संप्रदान कारक है के के चिन मिलता है तो वहां संप्रदान कारक होता है जैसे बिखारी को बोजन दो तो बोजन देने का काम किसके लिए हो रहा है बिखारी के लिए तो बिखारी क्या हो गया यहां संप्रदान कारक सभी के लिए कपड़े लाओ तो सभी के लिए कपड़े लाओं में के लिए यानि किस के लिए क्रिया हो रही है सभी के लिए क्रिया हो रही है तो सभी क्या हो गया संप्रदान कारक के लिए और को मिलता है तो वहाँ आपको संप्रदान कारक मिलता है संप्रदान कारक होता है इसमें हम इतना ही पढ़ेंगे आगे का हम आगे की वीडियो में पढ़ेंगे